अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सो अब से पाँच साल पहले जब मैंने दौर जाहिलियत छोड़ा था अल्हम्दुलिल्लाह और म्यूज़िक छोड़ा था, तो उसके कुछ दिनों बाद ही मैंने फ़ैसला किया था कि मुझे दाढ़ी रखनी है। और जब मैंने इस बारे में अपने घर वालों से भी डिस्कस करा तो मेरे घर वालों ने मुझे क्लियरली बहुत सपोर्ट करा और उन्होंने कहा ठीक है कोई मसला नहीं है। हाँ, मेरी सिस्टर ने ज़रूर ये कहा था कि कुछ टाइम वेट कर ले, अभी मत रख। तो मैंने कहा नहीं, मुझे अभी रखनी है, क्योंकि एक चीज़ जो मेरे जहन में चल रही थी वो ये थी कि मैं जो है शैतान की पैरवी छोड़ रहा हूँ तो शैतान मुझे इतनी आसानी से नहीं छोड़ेगा और वो आगे चलकर मुझे ज़रूर वसवास डालेगा मेरे जहन में, मेरे दिल में, और शायद मैं उससे मुतासर हो जाऊँ, शायद मैं फिर से पलटने लगूँ। तो जब मैं ऐसा करूँगा तो मेरी दाढ़ी मुझे ज़रूर हेल्प करेगी इंशाअल्लाह। और यकीन माने कि इन पाँच सालों में बिल्कुल वैसा ही हुआ जैसा मैंने एक्सपेक्ट करा था। लगातार वसवास आते रहे और आज भी मेरे दिल में बहुत सारे वसवास आते। तो मैं अपने आप को देखता हूँ और मुझे ख़ुद से ही इंस्पिरेशन मिलने लगती है कि नहीं, मैं नॉर्मल लोगों में से नहीं हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं इस तरह की चीज़ें करता हुआ ठीक नहीं लगूँगा। ख़ास तौर से मेरे पास दाढ़ी है तो इसलिए मैं काफ़ी हद तक पीछे हट जाता हूँ। और यही चीज़ मैंने सोची थी उस वक्त, और ख़ास तौर से क्योंकि मुझे फ़िल्में देखने का बहुत ज़्यादा शौक़ था, तो मैं उस टाइम पे जो मेरे जहन में चल रहा था ना वो ये था कि जब मैं थिएटर की तरफ जाऊँगा ना नेक्स्ट टाइम तो मेरी हिम्मत ही नहीं होगी, मैं शर्म के बारे में अंदर ही नहीं जा पाऊँगा। और एग्जैक्टली हुआ भी यही, जब मैंने दौरे जाहिलियत में जो है वो सब चीज़ें छोड़ी थी तो उस दिन से आज तक अल्हम्दुलिल्लाह मैं कभी भी मैंने थिएटर का रुख ही नहीं करा। तो इस तरह की चीज़ें हुई। ये तो मैंने आपके सामने एक पॉजिटिव एस्पेक्ट रखा, अभी मैं आपको एक नेगेटिव भी बताता हूँ। दाढ़ी रखने के बाद में दरअसल बहुत सारी चीज़ें मैंने फ़ेस करी जो कि आज तक मैं फ़ेस कर रहा हूँ। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो गई जो कि मेरे लिए ही हराम हो गई, बाकी लोगों के लिए हलाल ही रही। यानी कि दाढ़ी रखने के बाद में अब हमारे लिए सारी चीज़ें जो है हराम हो जाती हैं। एक तो हम अच्छी चीज़ें खा नहीं सकते, अप, अपनी पसंद के कपड़े नहीं पहन सकते, और थोड़े से भी हमारे जो है हेयर स्टाइल में थोड़े चेंजेस आए तो वो भी हराम हो जाता है। हम खुल कर हंस नहीं सकते और ना हम वीडियोग्राफी कर सकते हैं। उस टाइम पहले मेरा एक दोस्त जिसको मैं समझा रहा था किसी चीज़ के हवाले से, मैं उसको रोक रहा था, मैं कह रहा था कि इस चीज़ में गुनाह है, ये चीज़ मत करो। तो उसने मुझसे कहा, छूटते कहा कि वैसे तुम गुनाह सवाब की बातें करते रहते हो तो फिर ये व्लॉगिंग करना कैसे जायज़ है, तुम व्लॉगिंग क्यों करते हो, वैसे तो तुम मौलवी हो और तुम फोटोग्राफी करते हो, ये फिर ये कैसे जायज़ है। उसने इस तरह की चीज़ें तंज़िया अंदाज़ में मुझसे बोलनी शुरू करी। तो मैंने उसको समझाने की कोशिश भी की कि ये सब चीज़ें हराम नहीं है, ये हलाल है, अगर तो उसमें कुछ हराम एलिमेंट्स नहीं हैं तो फिर बिल्कुल ये जायज़ है। लेकिन उसकी समझ में नहीं आया और मुझे ट्रोल करता रहा। हमारे मुआशरे में एक चीज़ ये भी है कि जब किसी को किसी चीज़ के हवाले से टोक दिया जाए, किसी गलत काम से रोका जाए, तो वो कोशिश करता है कि जो बंदा रोक रहा है ना उसका कोई गुनाह मेरे सामने पता चल जाए मुझे, ताकि मैं इसकी जम के खबर ले लूँ। तो यही होता है और वो भी यही कोशिश कर रहा था। बहुत दुख होता है ये देख कर कि मुसलमान बहुत ईज़िली किसी भी चीज़ को हराम और हलाल ठहरा देते हैं, जस्ट because उन्होंने ये चीज़ें किसी से सुनी थी, किसी ने उनसे कहा था कि वीडियो बनाना हराम है, तो उन्होंने भी किसी और से कह दिया हराम है, फिर उन्होंने भी किसी और से कह दिया कि हराम है, और यही चैन चलती गई और किसी को यही नहीं पता कि हराम है तो है क्यों। कुरान और हदीस का मुतालिया तो करना ही नहीं है, हमने बस सुन सुना के सुनने वाला टर्म अपनाना है और उसी को फॉलो करना है और उसी को अपने बच्चों को भी सिखाना है। आज तक किसी को यही नहीं पता कि फ़ोटो खींचना हराम है तो है क्यों।
और फिर उसको मिला देते हैं उस हदीस से। और शायद आपके जहन में भी कुछ लोगों के ये चल रही हो वो हदीस जिसमें जो है ड्रॉ करने के बारे में ज़िक्र है, यानी कि अपने हाथ से कोई चीज़ जो है स्केच करने के बारे में है। तो देखिए उसको ज़बरदस्ती कैमरे पर फिट कर देना ये ठीक नहीं होता। वो वीडियोग्राफी जिसके ज़रिए से आज कितनी ज़्यादा जो है दीन का काम चल रहा है, आपको अंदाज़ा भी नहीं है कि ख़ास तौर से बर्रे सग़ीर के अलावा जो बाहर के मुल्क हैं किस तरह से वो वीडियोग्राफी के ज़रिए से ही लोगों तक दीन पहुँचा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और कितने ही लोग मैं जिनके इंटरव्यू सुन चुका हूँ जो कि किसी वीडियो से मुतासिर हो गए, और आपके सामने अभी जो एक चेहरा बैठा है ना, मैं ख़ुद यकीन माने जब उस वक्त जब मेरे दिल में कितने सारे वसवास चल रहे थे, जब मैंने वो फ़ैसला लिया नहीं था, लेकिन उस टाइम पे जो मेरी हेल्प करने में जो है बहुत अहम किरदार निभाया वो वीडियोग्राफी नहीं निभाया। मैंने लगातार जो है बयान देखे, बहुत सारे लोगों की बात सुनता गया सुनता गया, अपने जहन को क्लियर करता गया, उसके बाद में मैंने वो डिसीजन लिया। क्या सिर्फ जिसकी दाढ़ी होती है शरीयत भी उसी की ही होती है क्या? क्या सारे हराम और हलाल के लोग सिर्फ दाढ़ी वाले के लिए ही होते हैं क्या? क्या बाकी लोगों के लिए जिसने दाढ़ी नहीं रखी है उसके लिए सब कुछ छूट है, वो हर चीज़ कर सकता है? आप ये चीज़ तो देखें ना कि एक दाढ़ी वाला जिसने बहुत सारी चीज़ छोड़ दी है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल करम से और उसकी ही तौफ़ीक से, तो आपने अभी वो चीज़ें भी नहीं छोड़ी और फिर आप टोक रहे हो कि आपका लिबास ऐसा होना चाहिए, आप वीडियोग्राफी क्यों कर रहे हो, आप ये क्यों कर रहे हो, आप वो क्यों कर रहे हो। इससे नुकसान आप ही को होने वाला है कि एक बंदा जो कि आपको गलत चीज़ों से रोक रहा है, आपकी हेल्प कर रहा है, आप उसको जो है ऐसा करारा जवाब देने के बाद में उसका मुंह बंद कर देते हो, फिर अगली बार उसकी कोशिश ही नहीं होती, उसकी हिम्मत ही नहीं होती। और यही होता है मेरे साथ भी कि मैं बहुत सारे लोगों को समझाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन वो मुझे ऐसी बात कह देते हैं, ऐसी कड़वी बात कह देते हैं कि मैं हिम्मत ही नहीं हो पाती अगली दफ़ा मैं कुछ उनसे कह सकूँ। तो लिहाजा इस तरह की चीज़ें ना करें। तो आज के लिए वीडियो में बस इतना ही, इंशाअल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।